بسم الله الرحمن الرحيم।
अस्सलामुअलैकुम। Mathematics 10th class और इसका यूनिट नंबर 3 जारी है। एक्सरसाइज है 3.4, क्वेश्चन नंबर 2 के कुछ पार्ट्स हल हो चुके हैं और componendo और dividendo मेथड मसला तरकीब व तफसील से पार्ट नंबर 6 करने जा रहे हैं। पार्ट नंबर 6 कुछ यूँ है, x minus 2 का स्क्वायर माइनस x minus 4 का स्क्वायर ओवर यानी बटे में x minus 2 का स्क्वायर जमा x minus 4 का स्क्वायर इक्वल है 12/13 यानी 12/13। इसको हम मसला तरकीब व तफसील से हल करेंगे तो रकम कुछ यूँ है, x minus 2 का स्क्वायर माइनस x minus 4 का स्क्वायर बटे में x minus 2 का स्क्वायर जमा x minus 4 का स्क्वायर बराबर है 12/13। तो तरकीब व तफसील निस्बत से यानी जो बटे के ऊपर रकम है पहले ऊपर भी लिखी जाएगी और नीचे भी लिखी जाएगी। लिखेंगे x minus 2 का whole square minus x minus 4 का मुकम्मल मुरब्बा, ऊपर भी लिख ली। अब ब्रैकेट लगाने के बाद इसी रकम को नीचे भी लिखते हैं, x minus 2 का स्क्वायर माइनस x minus 4 का स्क्वायर और बड़ी ब्रैकेट लगा देते हैं, वो इसलिए कि साइन को हल करने में आसान नहीं हो। अब जो बटे वाली रकम है ये ऊपर भी लिखेंगे नीचे भी लिखेंगे, लेकिन ऊपर पहले जमा का साइन और नीचे माइनस का साइन। नीचे वाली रकम है x minus 2 का स्क्वायर जमा x minus 4 का स्क्वायर, x minus 4 का स्क्वायर और बड़ी ब्रैकेट लगा देंगे और यही रकम बटे में भी लिखी जाएगी। माइनस के बाद बड़ी ब्रैकेट लगाते हुए लिखा x minus 2 का स्क्वायर माइनस जमा x minus 4 का मुकम्मल स्क्वायर। अब मसावी के साइन के बाद 12 ऊपर भी लिखेंगे और 12 नीचे भी लिखेंगे। ऊपर जमा का साइन आएगा और नीचे माइनस का। अब 13 को ऊपर भी लिखा जाएगा और 13 को बटे में भी लिखेंगे। अब ब्रैकेट्स को ख़त्म करते हैं। ऊपर ब्रैकेट ख़त्म करने से साइन में कोई तब्दीली नहीं आएगी, लेकिन नीचे चूंकि दरमियान में माइनस है इसलिए ब्रैकेट के बाद जो भी रकमें हैं उनका साइन चेंज होगा। तो ऊपर वही आ गया x minus 2 का स्क्वायर माइनस x minus 4 का स्क्वायर, आगे जमा है, अंदर वाले साइन चेंज नहीं होंगे। उसी तरह x minus 2 का स्क्वायर जमा ही रहेगा x minus 4 का स्क्वायर, और बटे में भी शुरू में तो वही आएगा x minus 2 इसका स्क्वायर माइनस आगे क्या है x 4 का स्क्वायर। अब अंदर वाले साइन चेंज हो गए, माइनस x minus 2 का स्क्वायर और ये भी जमा जो है ना ये भी माइनस हो गया, x minus 4 का स्क्वायर हो गया। दूसरी साइड पे 12 और 13 को जमा करें तो ये आ जाता है जी 25, कितना आएगा 25, और बटे में 12 माइनस 13 माइनस 1 आ गया। अब ऊपर माइनस एक्स माइनस 4 का स्क्वायर जमा एक्स माइनस 4 के स्क्वायर से कैंसिल, नीचे भी एक्स माइनस 2 का स्क्वायर मनफी के एक्स माइनस 2 के स्क्वायर के साथ कैंसिल हो गया, बाकी ऊपर रह गया जी हमारे पास एक्स माइनस 2 का स्क्वायर दो दफ़ा है, 2 इंटू एक्स माइनस 2 का स्क्वायर बटे में माइनस 2 इंटू एक्स माइनस 4 का स्क्वायर बराबर है 25 बटे माइनस 1। तो ये 2 से 2 कैंसिल हो गया, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, ये आ गया जी एक्स माइनस 2 बटे एक्स माइनस 4 का मुकम्मल स्क्वायर और ये 5 का स्क्वायर और 1 का स्क्वायर, 5 बटे 1 का स्क्वायर हो गया। तो ये जो स्क्वायर है ना ये कैंसिल होगा स्क्वायर रूट के साथ, तो हम क्या करेंगे दोनों तरफ का स्क्वायर रूट लेंगे। इधर लिखा x minus 2 बटे में x minus 4, इसका स्क्वायर था, इसका स्क्वायर रूट ले लिया। दूसरी तरफ भी 5 बटे 1 है और 5 बटे 1 का स्क्वायर था, इसका भी स्क्वायर रूट ले लिया। अब स्क्वायर और स्क्वायर रूट आपस में दोनों तरफ कैंसिल हो गए।
लेफ़्ट साइड पे हमारे पास आ गया जी x minus 2 बटे x minus 4।
तो जमा नफ़ी लिखेंगे पहले, अब फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक ज़रब होगा तो x minus 2 उसी तरह दूसरी साइड पे प्लस माइनस प्लस माइनस 5 into x minus 4, x minus 4। अब इनको अलहदा अलहदा जमा और माइनस वाले अलहदा अलहदा करके लिखेंगे x minus 2 बराबर है जमा 5 इंटू एक्स माइनस 4 और दूसरी दफ़ा x minus 2 बराबर है माइनस 5 इंटू एक्स माइनस 4 के। ये हल करेंगे जी, 5 अंदर मल्टीप्लाई होगा, लेफ्ट साइड पे x minus 2 उसी तरह आ गया, 5x हो गया, माइनस 4 5 20 हो गया, और इधर x minus 2 तो इसी तरह ही है, माइनस 5x हो गया और माइनस माइनस जमा के 20 हो गए।
अब 5x को लेफ़्ट साइड पे लेके आए तो x minus 5x बराबर माइनस 20 और जमा 2, माइनस 20 जमा 2। तो इधर x minus sorry जमा 5x हो गया लेफ़्ट साइड पे, तो जमा का 20 पहले या 2 भी जमा हो गया राइट साइड पे जाके। ये जी माइनस के 4x आ गए, माइनस के 4x बराबर जी माइनस के 18, माइनस के 18 और इधर 6x बराबर 22 के, 20 और 2 22। माइनस के साथ माइनस कैंसिल हो गया, ये जो 4 है इस दूसरी तरफ जाएगा और 18 को तकसीम कर देगा, तो 18 तकसीम 4। ये जी कैंसिल करने से 9/2 आ गया और ये 6 दूसरी तरफ जाएगा, x बराबर 22/6। इनको कैंसिल करेंगे तो 2 एकम 2, 11 2 22 और 3 2 6, 11/3 आ गया। इस तरह जो हमारा हल सेट है, जो x की कीमतें हैं वो हमारे पास आ गई हैं जी 9/2, 9/2 और दूसरी कीमत है 11/3, 11/3। और इस क्वेश्चन का यही हल सेट है और यही इसका बुक के पीछे आंसर है। चलते हैं इसी एक्सरसाइज के अगले क्वेश्चन की तरफ और उसको भी हल करते हैं। लेकिन अगला क्वेश्चन शुरू करने से पहले एक्सरसाइज के अंदर जो क्वेश्चन नंबर 2 है उसका जो पार्ट नंबर हम हल करने जा रहे हैं वो पार्ट नंबर 7 है। लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर जमा 2 अंडर रूट जमा एक्स स्क्वायर मनफी 2 अंडर रूट बटे में एक्स स्क्वायर जमा 2 अंडर रूट मनफी एक्स स्क्वायर माइनस 2 अंडर रूट बराबर है 2 के। तो ये सातवां और आठवां पार्ट एक जैसे हैं, तो सातवां पार्ट हम करने जा रहे हैं। तो इसको भी वही componendo और dividendo मेथड से हल करना है, तरकीब व तफसील निस्बत से ही हल करना है, वही तरीका होगा। फ़र्क सिर्फ ये आया है कि यहाँ अंडर रूट आ गया है। तो इसको हल करने से पहले डियर स्टूडेंट्स मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, अगर अभी तक सब्सक्राइब बेल आइकन भी क्लिक कर दें ताकि आने वाले वेरी इंपॉर्टेंट लेक्चर्स का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो ये सातवां पार्ट कुछ यूं है, एक्स स्क्वायर जमा 2 अंडर रूट जमा एक्स स्क्वायर माइनस 2 अंडर रूट बटे में एक्स स्क्वायर जमा 2 under root minus x square minus 2 under root बराबर है 2 के। तो ये जो 2 है इसके बटे में कुछ नहीं है, हम इसके बटे में 2 के बटे में 1 लिख देंगे और फिर तरकीब व तफसील निस्बत से इसको हल करते हैं।
जी। तो इस क्वेश्चन पर तरकीब व तफसील निस्बत लगाने से ऊपर लिखा जाएगा ब्रैकेट लगाते हुए एक्स स्क्वायर जमा 2 आगे जमा, फिर under root x square minus 2, ये ऊपर लिखा, ब्रैकेट बंद करेंगे और बटे में भी यही लिखा जाएगा। ब्रैकेट शुरू करेंगे, एक्स स्क्वायर जमा 2 और जमा एक्स स्क्वायर माइनस 2 और ब्रैकेट बंद कर देंगे। उसके बाद ऊपर जमा का साइन है और नीचे माइनस का साइन, अगली ब्रैकेट लगाएंगे और आप जो बटे वाली रकम है ये ऊपर भी लिखी जाएगी और बटे में भी लिखी जाएगी। ये रकम है जी x square plus 2 minus x square minus 2, ऊपर लिखी, ब्रैकेट लगा दी और नीचे भी लिखेंगे, ब्रैकेट शुरू है एक्स स्क्वायर जमा 2 under root minus x square minus 2 under root. ये तो हो गई लेफ्ट साइड, इस पे componendo और dividendo यानी तरकीब और तफसील लगा दिया। दूसरी तरफ 2 ऊपर भी लिखा, 2 बटे में भी लिखा, ऊपर जमा का साइन, नीचे माइनस का साइन, नीचे एक लगाया था, एक ऊपर भी लिखा और एक नीचे भी लिख दिया। अब ब्रैकेटों को ख़त्म करेंगे, ऊपर ब्रैकेट ख़त्म होंगे तो कोई साइन चेंज नहीं होगा, लेकिन बटे में साइन चेंज होंगे माइनस के बाद। तो ब्रैकेट्स को पहले बटे से ऊपर ख़त्म करते हैं, वही रकम लिखी जाएगी एक्स स्क्वायर जमा 2 अंडर रूट, जमा का साइन है वो लगाएंगे, जमा एक्स की 2 माइनस 2, आगे जमा का साइन है जमा लिखा जाएगा, फिर आगे आगे रकम है x की 2 जमा 2 का अंडर रूट, आगे माइनस है वही साइन आएगा, जमा मनफी मनफी होता है, x की 2 माइनस 2 अंडर रूट वाले साइन चेंज नहीं होंगे। अब बटे में आ जाएं तो ये x की 2 जमा 2 उसी तरह ही, फिर जमा का साइन भी वही रहेगा, जमा का साइन लगा दिया, आगे x की 2 माइनस 2 अंडर रूट, अब साइन चेंज होंगे जी, माइनस हो गया जी, x की 2 जमा 2, आगे माइनस है तो माइनस और माइनस जमा हो गया, जमा x की 2 माइनस 2 अंडर रूट, और राइट साइड पे 2 और 1 3 बटे में 2 में से 1 माइनस करें तो 1 आ गया। अब जो बटे के ऊपर हैं वो कैंसिल कर दिए जी, जमा एक्स स्क्वायर मनफी 2 मनफी एक्स स्क्वायर मनफी 2 से और नीचे एक्स स्क्वायर जमा 2 मनफी एक्स स्क्वायर जमा 2 अंडर रूट से कैंसिल हो गया। ऊपर जो सेम नंबर है उनको जमा किया तो 2 इंटू एक्स की 2 जमा 2 अंडर रूट, नीचे 2 इंटू माइनस के 2 सॉरी जम माइनस के तो कैंसिल हो गया, जमा 2 इंटू एक्स की 2 माइनस 2 अंडर रूट बराबर 3 बटे 1। अब ये जो लेफ़्ट साइड पे 2 ऊपर भी है और 2 नीचे भी है, ये आपस में कैंसिल हो गया, और ये जो दोनों नंबर अंडर रूट में इकट्ठा अंडर रूट ले लेंगे जी। क्या करेंगे, इकट्ठा अंडर रूट ले लेंगे। ऊपर लिखा जाएगा x की 2 जमा 2, नीचे x की 2 माइनस 2 और सारे का इकट्ठा अंडर रूट ले लिया, दूसरी तरफ 3 बटे 1। अब अंडर रूट को ख़त्म करना है तो दोनों तरफ का हम स्क्वायर लेंगे, मुरब्बा लेंगे, क्योंकि स्क्वायर और स्क्वायर रूट आपस में कैंसिल हो जाते हैं। तो लिखेंगे दोनों तरफ का मुरब्बा लेने से। मुरब्बा इसलिए ले रहे हैं क्योंकि स्क्वायर जज़र जो है मुरब्बे के साथ कैंसिल हो जाता है। तो लिखेंगे x की 2 जमा 2 बटे में x की 2 माइनस 2, ये सारे का अंडर रूट और इसका क्या ले लिया, स्क्वायर मुरब्बा। दूसरी तरफ है जी 3 बटे 1, इसका भी मुरब्बा ले लिया, 3 बटे 1 का स्क्वायर। दूसरी तरफ हाँ जी क्या, अब स्क्वायर और स्क्वायर रूट कैंसिल हो गया जी, मुरब्बा और जज़रुल मुरब्बा कैंसिल, आ जाएगा x की 2 जमा 2, x की 2 जमा 2 बटे x की 2 माइनस 2। और दूसरी तरफ मुरब्बे को खोल लें तो 3 3 9 बटे 1 का मुरब्बा 1 ही होता है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं जी, एक ज़रब होगा x की 2 के साथ तो हो गया 9 x की 2, क्या आएगा, अच्छा सॉरी एक ज़रब होगा ना, तो x की 2 जमा 2 ही आ गया। अब x की 2 माइनस 2 9 के साथ ज़रब होगा राइट साइड पे, तो 9x की 2 माइनस 18 माइनस अब x की 2 को तो कर लेते हैं, लेफ़्ट साइड पे लिखा जाएगा x की 2 माइनस 9x की 2, लेफ़्ट साइड पे जाके ये 9x की 2 मनफी हो गया, बराबर मनफी का 18 तो पहले ही मौजूद है, 2 भी इधर आके मनफी हो गया, 2 इधर आके मनफी हो गया, तो x की 2 मनफी 9x की 2, ये आ गया जी मनफी के 8x की 2, मनफी के कितने 8x की 2, और राइट साइड पे मनफी के 18 और मनफी के 2 मनफी के 20 हो गए। अब ये जो दोनों तरफ माइनस है ये आपस में कैंसिल हो गया। 8 क्या कर रहा है जी, लेफ़्ट साइड पे मल्टीप्लाई हो रहा है x की 2 के साथ, तो 8x की 2 बराबर 20 के। अब ये जो 8 x की 2 के साथ ज़रब हो रहा है ना, तो राइट साइड पे जाके डिवाइड करेगा 20 को, x की 2 बराबर है 20/8, ये 4 पे कैंसिल हो जाएगा जी, 20/8 किस पे कैंसिल होगा, 4 पे, 4 5 20 और 4 2 8। x की 2 यहाँ से हमारे पास आ गया 5/2, 5/2। हमने चूँकि अब वैल्यू मालूम करनी है x की, इसलिए क्या करेंगे, दोनों तरफ का स्क्वायर रूट लेंगे, x की 2 का स्क्वायर रूट यानी जज़र, तो 5/2 का भी हमने स्क्वायर रूट ले लिया। तो लेफ़्ट साइड पे तो स्क्वायर और स्क्वायर रूट कैंसिल हो गया, x आ गया और x equal हो जाएगा यहाँ से प्लस माइनस जमा मनफी अंडर रूट 5/2, और यही हमारा हल सेट है, यही हमारा आंसर है। तो डियर स्टूडेंट, इस तरह x की कीमत हमारे पास क्या आ गई है, जमा मनफी अंडर रूट 5/2, इसको अलहदा अलहदा करके भी लिखा जा सकता है। तो ये एक्सट्रीनियस रूट है, इसका मतलब है इसका सलूशन सेट तो खाली सेट होगा। तो बहरहाल इतना ही काफ़ी है, बता दिया। अब इसके बाद जो इसी तरह का अगला क्वेश्चन है वो नहीं किया जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 2 का 9वां पार्ट है, x जमा 5 का क्यूब बटे माइनस x minus 3 का क्यूब बटे में x जमा 5 का क्यूब जमा x minus 3 का क्यूब बराबर है 13/14 के। वही तरीका, उसी तरह के नंबर हैं, उसी तरह की रकम है, इसलिए तरकीब व तफसील यानी componendo और dividendo मेथड को इस्तेमाल करते हुए इस क्वेश्चन को भी हम हल करते हैं। तो सबसे पहले इसको पेपर पर लिखते हैं और उसके बाद तरकीब व तफसील लगाते हुए हल करेंगे। तो लिखा x जमा 5 का क्यूब माइनस x minus 3 का क्यूब बटे में x जमा 5 का क्यूब जमा x minus 3 का क्यूब बराबर है 13/14 के। तो by componendo and dividendo method, तरकीब व तफसील निस्बत से ऊपर वाली रकम ऊपर लिखी, x जमा 5 का मकाब माइनस x minus 3 का मकाब, ब्रैकेट लगा दी, नीचे भी यही लिखनी है, ब्रैकेट शुरू करेंगे, x जमा 5 का मकाब माइनस है x minus 3 का क्यूब और ब्रैकेट को बंद कर दिया। अब ऊपर जमा का साइन आएगा, लगा दिया और नीचे माइनस। अब जो बटे वाली रकम है वो ऊपर भी लिखी जाएगी और नीचे भी ब्रैकेट लगाते हुए x जमा 5 का मकाब जमा x minus 3 का मकाब और ब्रैकेट बंद कर दिया। बटे में भी यही लिखना है, ब्रैकेट लगाते हुए x जमा 5 का क्यूब जमा x minus 3 का क्यूब और ब्रैकेट बंद। राइट साइड पे 13 को ऊपर भी लिखेंगे बटे से और नीचे भी 13, बटे में भी 13, ऊपर जमा का साइन लगाया, नीचे माइनस का। अब 14 को ऊपर भी लिख दिया और नीचे भी लिख दिया। लेफ्ट साइड पे ब्रैकेट को ख़त्म किया जाएगा, बटे से ऊपर ब्रैकेट ख़त्म होगी तो चूँकि दरमियान में जमा का साइन है इसलिए कोई साइन चेंज नहीं होगा। x जमा 5 का मकाब माइनस x minus 3 का मकाब, आगे चूँकि जमा का साइन है इसलिए साइन वही रहेंगे। x जमा 5 की पावर 3 जमा x minus 3 की पावर 3 बटे में x जमा 5 की पावर 3 माइनस, हाँ जी, ये माइनस है, जमा क्यों कर दिया, ये माइनस का साइन ही है, माइनस ही रहने देंगे, माइनस x minus 3 का क्यूब, आगे साइन चेंज होंगे, बाहर माइनस है, माइनस x जमा 5 का क्यूब ले लिया, आगे माइनस ही आएगा, जमा मनफी मनफी x minus 3 का क्यूब। दूसरी साइड पे जी 13 और 14 27 हो जाता है, 27 ओवर माइनस 1 आ गया जी।
तो अब ऊपर माइनस एक्स माइनस 3 कैंसिल हो गया प्लस एक्स माइनस 3 वाले क्यूब से, और नीचे एक्स जमा 5 का क्यूब माइनस एक्स जमा 5 के क्यूब से कैंसिल, ऊपर आ गया 2 इंटू एक्स जमा 5 का मकाब, 2 इंटू एक्स जमा 5 का क्यूब, और नीचे आ गया माइनस 2 इंटू एक्स माइनस 3 का क्यूब, एक्स माइनस 3 का क्यूब। आगे जी इक्वल का साइन है तो 27 माइनस ऊपर ले गए, एक एक पे तकसीम करेंगे तो कोई चेंज नहीं, यानी इक्वल है, हाँ जी इक्वल तो नहीं है। आगे 2 से 2 कैंसिल हो गया जी, और माइनस के साइन के साथ माइनस भी कैंसिल कर दें। अब x जमा 5 का क्यूब इकट्ठा लिख दें जी, नीचे x minus 3 का क्यूब, ये बराबर हो गया किसका क्यूब बनता है जी, 3/1 का, 3/1 का होल क्यूब। अब मकाब इकट्ठा ले लें फिर ख़त्म करेंगे, x जमा 5 बटे में x minus 3, बटे में क्या आएगा, x minus 3 आएगा। तो x जमा 5 का क्यूब लिखा और x minus 3 सारे का इकट्ठा क्यूब बना दिया, इक्वल है 3/1, 3/1 का क्यूब। अब जो मकाब है क्यूब है ये ख़त्म होता है क्यूब रूट के साथ, जज़रुल क्यूब के साथ, जज़रुल मुरब्बा नहीं जज़रुल क्यूब। x जमा 5 बटे x minus 3 इसका मकाब यानी क्यूब, तो क्यूब उसी तरह लगाया और इसका क्या हमने ले लिया है क्यूब रूट बराबर 3/1 का मकाब है, 3/1 का मकाब और इसका भी क्यूब रूट है, तो क्यूब और क्यूब रूट आपस में कैंसिल हो गए। लेफ्ट साइड पे आ गया x जमा 5 बटे x minus 5। Left side पे क्या आ गया, x जमा 5 बटे x minus 3 बराबर 3/1। लो जी अब क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, जिसको कहते हैं चिल्ले पाई ज़रब। एक ज़रब हो जाएगा x जमा 5 से, तो x जमा 5 ही आ गया, क्योंकि एक जिससे भी ज़रब हो उसकी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता, क्योंकि एक क्या है मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है। 3 ज़रब होगा x minus 3 से, 3 x minus 3 3 9, तो x minus 3x, 3x left side पे आ गया, माइनस का 9 पहले है उसी तरह लिखा, 5 राइट साइड पे जाके माइनस का हो गया। तो x minus 3x ये बनता है माइनस के 2x, minus के 2x, और दूसरी तरफ मसावात के इक्वेशन के माइनस 14 हो गया। तो माइनस से माइनस भी कैंसिल कर देंगे, माइनस से माइनस कैंसिल कर दिया, ये क्या है 2x है, और राइट साइड पे क्या रह गया है 14 यानी 14 है। अब 2 मल्टीप्लाई और x के साथ राइट साइड पे जाके 14 को डिवाइड करेगा, तो 14 बटे 2। अब 2 पे कैंसिल करेंगे तो x तो उसी तरह ही 2 एकम 2 7 2 14, 7 2 द 14, x कितना आ गया 7 आ गया। और यही x की कीमत है, यही हमारा हल है इस क्वेश्चन का। तो डियर स्टूडेंट्स, इस तरह ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट हुई। इसको बहुत अच्छी तरह तैयार करना है componendo और dividendo मेथड को। दुआओं में मुझे मोहम्मद अब्बास को याद रहिएगा। आइंदा मिलेंगे नए लेक्चर के साथ। फ़ी अमानिल्लाह।